एक साथ एक दिन में 102 आंगनबाड़ी केंद्र हुए जांच, बड़ा न्यूज़।
जैसा कि आप लोगों को पता है कि बिहार के हर ज़िले में हर एक ब्लॉक में आंगनबाड़ी केंद्रों का जांच हो रहा है। सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को कभी ना कभी किसी न किसी के द्वारा से जांच किया जा रहा है।
चार दिनों से लगातार।
कहीं पर बीडीओ द्वारा जांच किया जा रहा है तो कहीं पे सीओ द्वारा जांच किया जा रहा है, कहीं पर केंद्र सरकार की टीम तो कहीं पर राज्य सरकार की टीम आंगनबाड़ी केंद्रों का निरीक्षण कर रही है। और इसी बीच में सीडीपीओ और सुपरवाइजर्स के द्वारा भी आंगनबाड़ी केंद्रों को जांच किया जा रहा है। आइए देखते हैं आज के इस वीडियो में फिर से एक आंगनबाड़ी केंद्र का जांच का मामला निकल के आया है। आइए देखते हैं उस सेविका में जांच के दौरान क्या-क्या कमियां पाई गई, जांच पदाधिकारी ने क्या कहा, ताकि हम भी सीख सके कि जो भी कमियां थी, यदि वैसी कमियां हमारे भी आंगनबाड़ी केंद्र पर हैं तो हम सुधार सकें। आइए देख लेते हैं आज की लेटेस्ट न्यूज़। सबसे पहले देखिए आप लोग की आंगनबाड़ी केंद्रों के जांच के संचालन में मिली खामियां, यानी कि जो संचालन की गतिविधि है उसमें जो खामियां मिली हैं, इस पे हम लोग चर्चा करते हैं कि आखिर क्या हो रहा है। सीतामढ़ी हिंदुस्तान प्रतिनिधि, जिले में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों का मंगलवार को अधिकारियों ने औचक निरीक्षण कर संचालन व्यवस्था का जायजा लिया। इसमें कई केंद्रों के संचालन में खामियां मिली। डीएम रिची पांडे ने निर्देश पर जिला स्तरीय वरीय अधिकारियों, अनुमंडल अधिकारियों, प्रखंड विकास अधिकारी, अंचल अधिकारी एवं प्रखंडों के नोडल पदाधिकारियों द्वारा विभिन्न प्रखंडों में आवंटित दो आंगन दो दो आंगनबाड़ी केंद्रों का निरीक्षण किया। कुल 102 आंगनबाड़ी केंद्रों का एक साथ विभिन्न अधिकारियों ने निरीक्षण के क्षेत्र में हड़कंप मचा दिया। निरीक्षण के क्रम में आंगनबाड़ी केंद्र भवनों की स्थिति, शौचालय, बिजली की उपलब्धता, बच्चों की उपस्थिति, सेविका एवं सहायिका की उपस्थिति आदि जांच की गई। साथ ही जांच अधिकारियों ने पोषण कार्यक्रम के संचालन की स्थिति का जायजा लिया। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जांच रिपोर्ट में कई आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन असंतोषजनक पाया गया, इसे इनकार नहीं किया जा सकता है। जांच रिपोर्ट को समेकित कर आईसीडीएस निदेशालय को भेजा जाना है। संचालन की स्थिति असंतोषजनक। सीतामढ़ी सुप्पी के नोडल अधिकारी सह जिला कल्याण अधिकारी सुभाष कुमार राजकुमार मंगलवार ने सुबह दस पंद्रह पर सुप्पी के बरहड़वा पंचायत के केंद्र संख्या दो पिछड़ी जाति टोला पहुंचते हैं। केंद्र पर सेविका किरण देवी व सहायिका शकुंतला देवी मौजूद है। केंद्र पर कुल नामांकित 36 बच्चों में 23 बच्चे उपस्थित पाए गए। इसमें मात्र पाँच बच्चे पोशाक में थे और भी कई सारी कमियां पाई गई। आइए देखते हैं, यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं आंगनबाड़ी केंद्रों पर योजनाओं की गुणवत्ता की हुई जांच। मंगलवार को आंगनबाड़ी केंद्रों पर योजनाओं की गुणवत्ता की जांच हुई। इस दौरान परसौनी में वेलसंड डीसीएलआर बिरजू दास ने परशुरामपुर के आंगनबाड़ी केंद्र संख्या एक एवं दो, सीओ प्रिंस प्रकाश ने देमा के आंगनबाड़ी केंद्र संख्या बारह एवं तेरह तथा बीडीओ अनिल कुमार ने मदनपुर के आंगनबाड़ी केंद्र संख्या बत्तीस एवं तैंतीस का औचक निरीक्षण किया। संचालन में कमी पाई गई। ठीक है, सभी कमियों को उजागर नहीं किया गया है इसमें, क्योंकि आप लोगों को भी पता है जो जांच रिपोर्ट भेजा जाता है, जांच प्रपत्र को किस प्रकार से भरा जाता है वह भी मैंने आप लोगों को बताया है कि पदाधिकारी जो आंगनबाड़ी केंद्र जांच करने आते हैं वे कौन सा प्रपत्र भरते हैं। तो ये थी आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन में मिली हुई खामियां। आप लोग सोचिए कि कुल 102 आंगनबाड़ी केंद्रों का एक साथ विभिन्न अधिकारियों ने निरीक्षण किया। यह बहुत बड़ी बात है कि यदि 102 आंगनबाड़ी केंद्रों का जो है कि निरीक्षण किया गया है तो आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन में कहाँ-कहाँ और कितनी कमियाँ मिली हैं, यह आने वाली नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी। साथ ही साथ यह भी बताऊंगी कि किस केंद्र पर अच्छी व्यवस्था मिली और वहां पर पदाधिकारी द्वारा क्या रिएक्शन था। मिलती हूँ आने वाली कुछ और यूज़फुल और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्ते।